ऐस्ट्रेलिया बनाम इंग्लेंड का दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेल लगाया जिसमें इस बार इंग्लेंड ने ऑस्ट्रेलिया को पठकनी देजी और दवोज दिया ऑस्ट्रेलिया ने पहले गेलते हुए 193 रन बनाए चैबिकेट के नुक्षान बन लेकिन जिसम पूरा नहीं चला वरना जो ऑस्ट्रेलिया के हाथ मैं समय कहीं नहीं जाता चौदे गयानों में 31 बनाए और चार चौके लगाए दो छक्के लगाया जहीं जैक रहसर भी आज अच्छी बल्लीवाजी की 31 पचास रन चार चौके लगाए दो छक्के लगाए लेकिन ट्रेव लेकिन जब इंग्लेंड की टीम खेलने आई शुरू आतम जटके लगने शुरू हुए लेकिन इसके बाद भी बावजूर भी इंग्लेंड के बिकेट गिरते रही एकने नहीं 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 अपने लक्षा को हासिल कर लिया और फिलिप्स आल्ट ने तेजिस गयंदम 49 रन की पारी खेली जिसमें दो चौके लगाए सांदर पारी रही लेकिन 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 इतना ज्यादा दोनों मैंटों बहुत ही जोड़दार प्रदर्शन किया है कि मैं आप दमें लाइ लाइन दोन चले लिए चार चौके तीन शक्के लगाए और ऑस्ट्रेलिया की बालन की बात कि जाए तो अस्ट्रेलिया मेथ्वॉट बाई किया कमाल की बालन करता है बहुत को पता नहीं 11 ख़लाडियों को ओल्राउंडर किलाता है क्या दिफुर उसमें जो मिच्छिव मार सब्सक्राइब कर लेता है जैक प्रेचर भी है लगबग इसके भाई इस जवी तो जीत जाती है लगबग मैस्टी शॉट ने तीन ओवर में 22 रन देगार के पांच बिकेट निकाल दिये सीने वर्ट ने चार ओवरां 37 रन देगार